नमस्कार दशक्मित्रो आपने हाली रहाचो S-Live News Bulletin नजरनाख्ये अत्यार सुदिना मुख्य समाचारो बर आजम खादना विवादात पद निवेजन्ती समगर गुजरात का रोश्णी गागनी जंत्री अंगे नो सरकार नो परिपत्र रजकत्ती गुजरात हाई कौन माया बैन कोटनानी नी तब्यत अंगे कोईपण मंक्रिये कुछा न गरी सिविल हॉस्पिटल कैमपाद मा रूपिया आट सो बैक करोंडा खते अध्यत्तान त्राण सुपर स्पिशालिटी हॉस्पिटाल तैयार सते अपनां बालोंगोने उपियोगी इवी संस्ता मंतर्ला लाभारते सीव कधानु आलजे कालुपूर स्वामिनायर मंचिर ज्वारा विज्यम्नों सुपिया पाट्रों सो ब्योजार उत्तर प्रदेशना नगर विकास मंतरी अने समाजवादी पार्टी ना वरिष्ट निता आजम खाने बाजपना वड़ापदान पतना उमेद्वार नरेंद्र मोदी नी टीका करता जणाविके मोदी ना गुज्यात मा जो मुसल्मान तैम ने तेको आपशे नहीं तो तेमने तेजापती बाड़ी नाखवा माँसे तेती मजबूरी मा ते तेमनी साथे रहे छे नाथ नाथ ठी मुसल्मानों ती माफी मागवाना निवेदन अंगे आजम खाने जणाविके बाजबने जो खरेकर पोतानी करीनी पर पस्तावो होई तो तेमने अयोद्यमा बाबरी मस्जिद नो निर्मान करूँ जोई तेमने वदुमा जड़ाविके आपशी वादी लोकों नो विश्वास करी शकाय नहीं जो ते हमने विश्वास कायां करो हो है तो ते हमने मस्जिद बनावी आप जो ये तो अगर गुजरात के मसल्मानों से वोट ले सकते हैं तो हाँ अगर पूरे देश मसल्मानों के लिए गुजरात बनाएंगे तो हो सकता है मरता क्या नहीं करता क्या करेंगे तो देश्चत से वोट लेंगे अगर ये सेकुलरिस्म लुरेंदर मुदी का है तो इस सेकुलरिस्म को शायद हिंदुस्तान नहीं मनेगा देखिए आजम खाने के ऐसा चरीत रहे भारत के अंदर कि मैं उनको राष्ट दोही मानता हूँ आगे भी वो भारत माता को डायन बोल चुके है अगर इस देश के मुसल्मान भाईों को हिंदु के साथ रहना है एक बात समझ लेनी चाहिए कि यहां हिंदु को जलाया जाता है यानि उस मुसान में उनकी वीदी होती है और मुसलिमों को दफनाया जाता है ये कोई बंद नहीं कर शकेगा आजम खान के बरोसे या आजम खान के कहने से चलेंगे तो ये जो कड़वाट है वो कभी सांत नहीं होगी गुजरात में सबसे भारत के अंदर सबसे अगर सेव कोई है तो गुजरात है और गुजरात में जो भी मुशलमान भाई है वो आज समरूद है और सांती से अपना रोजगार चलाते है तो उनका आदर्स मौला ना आजात होना चाहिए आजम खान जैसे विक्ती नहीं होने चाहिए देखिए पहला आजम खान को तो क्या मेंटेन होस्पिटल में ले जाना पड़ेगा गुजरात के अंदर लास्ट तेरा चोदा साल से जो सेप्टी है यह तो मैं कहना चाहूंगा जो पूरा इंडिया में हो नहीं है यहां के मुसलिम बहुत सक्कम है मजबुत भी है अच्छे तरह से रोजगार दंदा रोजगार भी मिलते हैं और कहीं भी निकल बढ़ता है रात को दो बज़े अड़ी बज़े कोई पबलन नहीं है जहां तक मोदी जी का सासन है वहां तक तो फूर सेप्टी हम लोग को मिला है कांग्रेस के सासन के अंदर 6-6 महीने बिजनेस करने के लिए मिलते थे मुस्लमान को और 6 महीने कर्भी के अंदर रहना पड़ता था तो अजम खान को मेरा ऐसा सला है जो उसको दवा कहना में ले जाना पड़ेगा और ऐसा कोई भी सर्टिफिकर नहीं दे सकता है कि गुजरात के मुस्लिम मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ यह ऐसी डला दिया जाता है और जबर जिस्ती बोट देने के लिए पेसार कहा जाता है बिल्कुल गलत बात है उनकी अजम खान जी ने जो बात कही है वो बिल्कुल सत्य से परे है तो कि गुजरात के अंदर मुस्लिम नहीं पूरे हिंदुस्तान में भी मुस्लिम की से डरा हुआ नहीं है बात सरफ इतनी है कि जिस तरीके से नहंदर मोदी जी पिछले कई दिनों से एक कैमपेंच चला रहे है कि पूरे इंदुस्तान में घूम करके एक ही बात महाँ पर करते हैं कि अभी गुजरात के अंदर 25 तकार से ज्यादा लोगों ने भार्की जन्तापाटी को वाट लिया है उसके पिछे की भार्की जन्तापाटी की अगरण निती है कि वो सैक्यूलर मद्दाताओं के अंदर अपनी पैट जमाना चाहते हैं और दूसरा कि NDA का सही तरीके से विस्तार हो NDA के साथी पक्सों को एक अपना मैसेज देने के लिए ये बात को करते हैं मैं मानता हूं कि आजम खान की जानकारी है ये बिल्कुल गलत है और मैं तो उनसे ये कहना चाहूंगा कि गुजरात की बात करने से पहले वो अपने उत्तर प्रदेश पे देखी कि पिछले एक साल में अकिलित परसाथ के जो सासन के अंतर सवासों से ज्यादा दंगे वहाँ पर हुए है और मैं तो बहुत ही हाचोड कर सेकुलर पार्टियों से विलन्दी करना चाहता हूं कि अब सेकुलर पार्टियों के वक्त आ गया है कि कम से कम वो लोग मुसलमानों की जजबातों के साथ खिलना बंद करे और ऐसी कोई बाते ना करे जिससे के मुसलिम समाज को ऐसा लगे कि वो उनके साथ खिलवाड हो रहा है बीजी तरफ तेमने वदुमां मेर के अमें तो कुम्बनू संचालन करीज रहा ची आ अंगे समगर गुजाद मां गेरा प्रत्य अगादो पड़े आदा जे मां गुजाद बाजब द्वारा तेने वकोडवा मां आवे होतु आ उप्रा जानिता बागवत कताकार पुझ्चे चेतन्य संभू मारा दे आजम खान विसे जणावु के आजम खान हम में सा अभिवादास पन नियोदनों माटे माहिर चे अने तेमनी आवात ने अमें वकोड़िये ची राजिय सरकार द्वारा वर्ष 2007 मां दरेक मिलकत नी जंत्री मुझब दस्तावेज करवानों परिपत्र जाहेर करवामां आवे होतो सरकार द्वारा आ परिपत्र ने हाईकोड मां परकारवामां आवता तेले रत करवानों आदेज हाईकोड नी खंट बीट द्वारा आपवामां आवे चे राजिय सरकार द्वारा गत तारिक 9-5 2007 ना रोज एक परिपत्र जाहेर करायोतो जेमा स्टैप एक नी कलम 32 ए मुजब 9 नी माटे थता दस्तावेजों मा जंत्री मुजब नी बजार की मते पूर्ती स्टैप ड्यूटी नो उप्योग ना थहलो होय तेवा दस्तावेजों ने रजिस्टेशन रूल्ग ना नियम 45 एक मुजब 9 नी अटे शिकार हो नहीं अने सबंधित डेपिटी कलेक्टर पासे बजार की मत नक्की करावा रजू कर्षे तेम ठड़ाव मा अव्योदू आ परिपत्रनी अमलवारी 15 मे 2007 ना रोत्ती जाहरात कराई यती आईकोर्ट ना चुकादा मुजब स्टेम ड्यूटी ना मुल्यांकन माटे नी बजार की मत जंत्री मुजबच गणी ते मुजब स्टेम ड्यूटी वसुलवानी सरकार नी गायलाइन ने रहत करी छे अने अगावनी जेम कोईपण की मत रजू थता दस्ता वेजो सब रजिस्टार कचेर मा रजू थाए तो नोधवापड से तेवो आदेश अपायो छे गईकाले सिविल हॉस्पिटल केंपस नी त्रण सुपर स्पेशालिस्टी हॉस्पिटल ना भूमी पुज़न प्रसंगे मंत्री मंदर ना मोटा बाग ना मंत्रियों हाजर रहा था जेमा कोईये पन मोटी बिमारी थी सामें लड़त आपता डॉक्टर माया बैंकोडनानी तब्यत अंगे पुच्छा करी ना थी चेक सिविल केंपस नजी के आवेले मंत्रियों कात मुरत आने बाष्ण करी गाधिनागा जवा रवाना थाया पर दो कोईपन मंत्री आने अंदावाद ना दारासब्य सिविल हॉस्पिटल मा जैने पूर्वा दारासब्य माया बैंकोडनानी नी तब्यत अंगे नौत पून अंदर दी सिविल कोई मुलाकात जैसे करी खास के ये ये थत्तुवे बधू करवा मा वह से अने हमना अंगस्त नियो हमना कारिये करो ये नियमोंनी मरियाद आमारे ये मुलाकात करता हो से एक इंटर्यूमार नितिन पटले जनावु के अमैन माया बैंकोडनानी नी शाथे चिये अने मरियादामारे शमाय अंतरे ये तेमनी मुलाकात लईये छे अत्रे उलेखनिय चे के थोड़ा दियस अगव उत्तर पदेशना प्रबारी अमिल साय मायमेन कोड़नानी नी मुलाकात लेदी हती अने तेमनी तब्यत अंगे पन जानकारी मेड़ी हती गुजरात सिविल होस्पिटल केंपस मा आरोग्य अने परिवार विबागद्वारा रुपिया आट सो बै करोडना करची किड्नी केंसर अने आक्रना रोगोनी सारवार माटेनी सूपर स्पेशालिटी होस्पिटालों आरोग्य मंत्री नितिन पटेल, बांतकाम अने मैसुल मंत्री आनन्दी मैंट पटेल प्रदिपसी जाडे जा सांसत दौक्टर कीरित चोलंकी सहितना अमदावार ना दारासर्व्य उपस्तीती मा खात मुरहत योजायो हतु आ होस्पिटालों मा 384 करोडना खर्चे अध्यतन कैंसर होस्पिटाल बनावासे जमा बेजमेंट मा बेमार अने च्छाव मार नू बिल्डिंग हसे 308 पथारी नी व्यवस्ता साथे कैंसर ना रोगनी सारवात उपलब्द हसे जारे मस्सो बाणू करोडना खर्चे 600 पथारी वाली किदनी होस्पिटाल तैयार कराशे एक मोटी जुम्बे सुपाडी छे औने समग्र राजमा गुजरात सरकार ना आरोग्ये विभाग तरप छी अमाम सारवारों नी आध्यूनिक सुपिदाप्ती होस्पिटोलों नी मोटी सुंखला उभी करवानों आयोजन लक्की करिए औने येना पेटे लगबग ब्याजार करोर रुपियाना मजेट नी पर राज्ये सरकारे जो बई करी शे येना भागरुपे आजे अम्दावाद मा गुजरात ने अध्य प्रदेश राज्यस्तान नने राच्यूना पर दरदियों जे मुटा प्रमर मा सारवार नेड़वा आवे शे येवी कैंसर इस्टीटीट इदनी इस्टीटीट ना नभी नत्यतन मकानों बनावा शाथे शाथे आखनी जे वस्पइटल छे यने पनत्यतन बनावी मुटी बनावी ये माठेनों कामाजे सरू करी छे और त्रणे माठे 322 करण रूपया ना कामो नियाजे सरुवात करी छे जेमां केंचर होस्पीटर माटे 344 करो रुपया नी बुल जोगवाई करवा मावीचे जेमां 308 पथाली नी पथम तबक के हमें वेवस्ता हिया करीशू आज टेटनी होस्पीटाल सुपर स्पेशालीटी हसे जेमां अध्यतन टेक्नोलोजी नो उमेरो करवा मा आवे चे आउटरां 126 करो नाखर चे आँखनी 200 पथारीवाडी होस्पीटाल विक्सावा मा आवसे अत्राइब होस्पीटाल सिविल होस्पीटाल नजीक आवेली मन्जूस्री मिल्ट कमपाउंड खाते राज्य सरकारे जग्या फालवी हती जेमां तैयार करवा मा आवनाच मन्थन एक एवी सल्थार के ज्यां अपंग दिकरियो ने मानो प्रेम मले बनवानी तक मले आत्म विश्वास केडवानी तालिम मले पंगुता माती मुक्ती मले अने निराधार दुखी बहनोंने बालक बालकोनु भाल मले जीवन जिवा माटे दरेक प्रेरक बल मले मन्थन सने ओगणी सो एकाणु थी अपंग असहाय निराधार बहरी मुंगी अंद मांची क्षतिवाली बालाओनी संबाल ले छे तेमने पकबर करी नव जीवन जिवानी प्रेणा अपती फक्त बालाओनाज उनवशन माटे पस्चिम बालतनी एक मात्र संस्ता छे जे 21 अपंग बालाओनी कुपलोती सरूताई 350 जेतली बालाओन ओ सम्मावतु वटरूक्स बनी गई छे मन्तनी विशेष्टा ये छे के आवी अपंग दिकरियो तेमना माबाप के तेमना वालियो पासे थी कोई पण मदद फी के डोनेशन नी आसावगर राके छे आवी दिकरियो ना तमाम खर्च संस्ता होते बुगोई जे अमने बालापको संस्ता होते जाने तेला लोकोपनी उतर मतर रप्रीर है अने अमने नारी सेंचर कर लोगे गुजरातनी प्रजा परदेशमा वस्ता गुजरातियो उपर नाराकिया मदद द्वारा आधार राके छे आज दिन चुदी संस्ताने सेवा सबकार मतो रहुचे 2013 ने आखरेज आ संस्ता है समाज ने एक नौन नजरानों नारी केंदनी भेट आपिये दी जे सो जेतली ग्रामिन विस्तार नी तेकता तर्छोडा आईली विद्वा बहनों ने बहनों माटेनू आश्रास्तान बनी रहे दी वंदनीय परंपुज्य गिरी बापुए सिव कथानू आयोजन करी मन्थन सेवाना फुलनी चुवाज प्रस्रावती संस्ताने मदद करवानी पहल करी छे आ सिव कथा तारीक पांच ती तेर दर्म्यान सायन सिटी रोड सोला खाते योजानार छे जेमा परंपुज्य महामंडलेश्व दिलिपदास्टी माराज, पुज्य स्वामी विदित्यानंद सरस्वती माराज, पुज्य बालकृष्ण स्वामी जी अने गुजरात ना प्रकर प्रवाग धर्मरक्षक पन आ सिव कथा दर्म्यान हाजरी आपनार छे स्वामीनार मंदिर कालुपूर संचाली श्री स्वामीनार मंदिर मिर्ज्यम न तुर्तिय पाटोर सव गईकाले योजायो अतो प्रशंग मा स्वामिनान गादी आचार्य स्री पुर्शोत्तम प्रियत दासजी स्वामी महराजनी अत्यक्सामा स्री स्वामिनान मंदिर मनिनगर खाते उजवाता अमुत महत्सों मा अंतिम दिवस्वों मा संबार ना अंतिम दिवसे अंतिम दिवस ना रोज प्रभुजीना बव्य अंकुष्टनु आवजन करवा मा आव्युत्त विविज्जादनी वान्गियों तेमाच फरसाणों पण रजु करवा मा अभ्याहता तो मित्रोप आहता त्यार सुधी न मुख्य समाचार समाचार ने खास गतिविदी माटे आप निहारता रहो एस लाइव निउस बुलेटिन नमस्कार